Hey friends, welcome to Origins e-Shala. और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं JK Flipflop की characteristic table, characteristic Equation के बारे में। इसी के साथ एक और टॉपिक करेंगे, that is excitation table and state diagram. तो आज JK Flipflop के बारे में सब कुछ डिस्कस कर लेंगे हम लोग फटाफट से। तो सबसे पहले अगर मैं बोलूँ characteristic table की हम लोग बात करने वाले हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि characteristic table क्या करता है। तो सबसे पहले तो अगर आप characteristic table कर रहे हैं, आपको JK Flipflop का अच्छे से ट्रुथ टेबल आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने JK Flipflop का ट्रुथ टेबल ले लिया है। आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मैं दे देती हूँ। अगर आपने ये वीडियो अगर पहले के फ्लिप फ्लॉप के वीडियो नहीं देखे तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। एंड I would suggest आप पहले फ्लिप फ्लॉप देख लीजिए and then come to characteristic table and rest of the things. तो चलिए जेके में देख लेते हैं। क्लॉक बंद, अगर आप कुछ भी इनपुट देंगे आउटपुट वैसे के वैसे रहेगा, that is Q N का क्यू एन ही रहेगा, या मैं कहूँ कि नेक्स्ट स्टेट वैसे का वैसा है, that is hold state. Clock चालू कर दी हमने, अब जेके जीरो जीरो है तो आउटपुट वैसे के वैसे अभी भी, जीरो वन है तब क्यू एन जीरो हो जाएगा, that is reset state. अगर वन जीरो है तो आउटपुट वन हो जाएगा, that is set state. One one है तो टॉगल हो जाएगा। तो टॉगलिंग में क्या होता है, वन जीरो वन जीरो dance करता है। तो ये मैंने आपको ब्रीफिंग दी है। अगर आपको ऐसे लग रहा है अरे ये तो हमको आता ही नहीं है, ये वीडियो यहाँ से क्यों चालू हो रहा है, please do watch the flip flop and then come to characteristic table. अब हम लोग इसी टेबल को यूज करके हमारा जो नेक्स्ट टेबल है that is our characteristic table उसे बनाएंगे। तो characteristic table क्या करता है, हमारा जो प्रेजेंट स्टेट है, let's say अगर मैं बोलूँ कि क्यू एन है उसकी एक सर्टेन वैल्यू एक पर्टिकुलर टाइम के लिए मैंने जीरो या वन पे फिक्स कर दी, और फिर उसके रिस्पेक्ट में अगर मैं जेके को अलग अलग वैल्यूज दूंगी zero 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 one one zero one one, तो वहां पे हमारे आउटपुट पे क्या इफेक्ट आएगा या मेरा नेक्स्ट स्टेट क्या होगा वो हम characteristic table की मदद से देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना, तीन इनपुट है, प्रेजेंट स्टेट, इनपुट, इनपुट। तो ये इनपुट इनपुट और प्रेजेंट स्टेट क्या है मैं बता देती हूँ। तो प्रेजेंट स्टेट है यानी क्यू एन, और जो हमारे इनपुट इनपुट है that is J N K. तो दो इनपुट है और एक प्रेजेंट स्टेट है। अगर आपको बेसिक बाइनरी के अगर न्यूमेरिकल्स हम लोग जब करते हैं तो हमें पता है कि अगर आपके पास तीन इनपुट है तो हम उनके कितने डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना सकते हैं जीरोस और वन के, तो that is eight. तो यहाँ पे भी वही होगा, हमारे आठ अलग अलग कॉम्बिनेशन आएंगे जिसके लिए हमारा Q N plus one change होगा, यानी अलग अलग आउटपुट देगा। तो यहाँ पे अगर आप बाइनरी के जीरो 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 से जाएंगे तो यहाँ पे हम एग्जैक्टली वही कंडीशन लेने वाले हैं, क्यू एन जीरो है, जे के जीरो जीरो है। अब यहाँ पे एक चीज जो आप characteristic table कहीं पे भी पढ़ेंगे उसमें आपको ध्यान रखनी है कि क्लॉक ऐसे अज्यूम करना है कि चालू है। तो कोई अगर ऐसे हो कि अरे क्लॉक बंद हुई तो क्या होगा, तो कुछ नहीं होगा, characteristic table ही नहीं बनेगा, क्योंकि अगर क्लॉक बंद है आप कुछ भी कर लीजिए सिस्टम पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप जब characteristic table पढ़ते हैं तो आपकी क्लॉक हमेशा ऑन होती है, बस लिखी नहीं जाती, सो that table थोड़ा छोटा बन जाए।
अब यहाँ पे वेरी फ़र्स्ट कंडीशन जैसे मैंने लिया है क्यू एन ज़ीरो है और मैं ज़ीरो ज़ीरो दे रही हूँ, तो मैंने कहा जैसे ट्रूथ टेबल की मदद ले लेंगे, तो J और K अगर ज़ीरो होता है तो हमारा जो आउटपुट है देख लीजिए Qn वैसे का वैसा है, यानी जो ज़ीरो है वो वैसे के वैसे ज़ीरो आ जाएगा। तो this is the importance of truth table in characteristic table. आप यहाँ से आराम से देख के ये फटाफट से बना सकते हैं। नेक्स्ट स्टेट, Qn अभी भी ज़ीरो है तो मैं थोड़े टाइम तक ज़ीरो रख रही हूँ। अब देखिए J और K की वैल्यू चेंज की ज़ीरो और वन, तो आउटपुट क्या आएगा ज़ीरो। तो देखिए यहाँ पे भी आउटपुट लिख देंगे हम ज़ीरो। नेक्स्ट Qn अभी भी ज़ीरो है और मैंने J और K को चेंज किया वन ज़ीरो पे, तो वन ज़ीरो के लिए आउटपुट क्या है वन। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट स्टेट आ गया वन। ये बहुत इंटरेस्टिंग होता है। Qn zero था, मैंने JK में वन वन दिया और यहाँ पे आउटपुट Qn complement है। Qn complement मतलब ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट, क्योंकि Qn का कॉम्प्लीमेंट करना है ना, तो Qn अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा वन। तो देखिए यहाँ पे ये बहुत इंटरेस्टिंग होता है, बाकी नॉर्मल चल रहा है बट जब आपका JK one होता है तब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो हमारा आउटपुट ज़ीरो था, सिंस हमने JK को वन दिया तो टॉगल हुआ आउटपुट और ज़ीरो का वन हो गया। अब हम लोग Qn को वन अज्यूम करेंगे और फिर JK की सेम कंडीशंस देंगे। तो अगेन फर्स्ट कंडीशन ज़ीरो ज़ीरो, तो जो आउटपुट वैसे का वैसे ही रहेगा। Qn one था तो Qn plus one भी क्या होगा वन, तो जो है वैसे के वैसे ही। नेक्स्ट अभी भी वन है Qn और मैंने JK में चेंज किया ज़ीरो और वन, तो यहाँ पे हमारा आउटपुट हो जाएगा ज़ीरो। अगेन ट्रूथ टेबल आप चेक कर लीजिए। नेक्स्ट स्टेट that is one और वन ज़ीरो दिया तो आउटपुट क्या हो जाएगा वन, तो देखिए वन आ गया output. Last state toggling state, तो वन था, मैंने जेके में वन दिया तो क्यू एन कॉम्प्लीमेंट, तो वन का कॉम्प्लीमेंट क्या होता है this is our Q N, one का कॉम्प्लीमेंट ज़ीरो, तो देखिए यहाँ पे ज़ीरो आ गया, तो this is our toggling state. अब ये जो हमने टेबल निकाला है, अगर मैं बोलूँ कि मुझे एक इक्वेशन फॉर्मुलेट करनी है कि भाई मुझे अगर कुछ इनपुट है सर्टेन और आउटपुट चेक करना है, तो मैं इसको एक इक्वेशन के फॉर्मेट में भी चेक कर सकती हूँ। तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पे बुलियन का सिंपल कंसेप्ट लगा रही हूँ, कुछ बहुत बड़ा अलग काम नहीं कर रही हूँ रॉकेट साइंस वाला। यहाँ पे ये जो हमारा टेबल हमने निकाला है, अगर मैं इसे के मैप में प्लॉट कर दूं, I will get an equation. तो अगर मैं उस इक्वेशन में वैल्यू पुट करती हूँ तो भी एग्जैक्टली ये सारे आउटपुट मिल जाते हैं। तो सबसे पहले इनपुट कितने हैं तीन, तो अगर आपके तीन वैल्यू हो तो आपका के मैप कितने ब्लॉक का बनता है, के मैप that is आठ ब्लॉक। तो देखिए आठ ब्लॉक का मैं के मैप ले रही हूँ। इनपुट हमारे क्या है क्यू एन और जे के। अब हमारे इनपुट की कंडीशंस जो होती है that is zero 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 one, तो देखिए ये सब मैंने पुट कर दी है। अब इस पूरे आउटपुट के जो फील्ड है उसे यहाँ पे प्लॉट कर देंगे। तो सबसे पहले ज़ीरो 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 आउटपुट क्या आएगा ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो वन, तो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो वन क्या आएगा आउटपुट ज़ीरो, Next zero one zero zero one zero यहाँ पे है, ये खास ध्यान रखना है जब आप के मैप करते हैं, यहाँ पे नहीं आएगा आउटपुट, यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए जीरो वन जीरो के लिए आउटपुट आ जाएगा वन। नेक्स्ट है जीरो वन वन, तो जीरो वन वन के लिए आउटपुट हो जाएगा वन। फिर वन नीचे वाली लाइन पे आएंगे, ये वाली लाइन पे, तो one zero zero that is one zero zero, तो वन जीरो जीरो के लिए वन। फिर वन जीरो वन, तो वन जीरो वन आउटपुट आ जाएगा जीरो, ये देखिए। फिर वन वन जीरो, तो वन वन जीरो, तो वन वन जीरो के लिए आउटपुट क्या है वन। एंड लास्ट वाला कंडीशन वन वन वन, तो यहाँ पे देखिए वन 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 आउटपुट है जीरो, तो यहाँ पे हम जीरो रख देंगे। तो ये हमने के मैप प्लॉट कर दिया। अब बारी है इक्वेशन निकालने की। तो इक्वेशन निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, जो कॉमन वंस होते हैं वो चूज करने होते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे ग्रुप कितने बनेंगे, दो। तो हमारा जो क्यू एन प्लस वन है उसके लिए सबसे पहला ग्रुप क्या बनेगा, ये वाला। अब अगर आप इस पार्ट को देखेंगे तो यहाँ पे कॉमन कौन है, जे और के में अगर आप देखेंगे जे वैसे के वैसे है, के चेंज हो रहा है, तो जो चेंज होता है उसे हम हटा देते हैं के मैप में, तो जे बचेगा, के चला जाएगा। और क्यू एन क्या है, जीरो है, तो that is Q N complement. तो मेरा जो फर्स्ट इक्वेशन आएगा that is J Q N complement. Next जो है that is this. तो हम लोग ये साइड वाले ले रहे हैं वंस। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमारे क्यू एन की वैल्यू क्या है, वन, तो क्यू एन वन आएगा यानी क्यू एन। और अगर आप जे के में चेक करेंगे तो के कॉम्प्लीमेंट वैसे के वैसे है, वाइल यहाँ पे जे जीरो से वन जा रहा है, तो जे निकल जाएगा और के कॉम्प्लीमेंट रहेगा, तो output would be Q N into K complement. तो ये जो हमने इक्वेशन डेवलप की है this is our characteristic equation. तो इन शॉर्ट आपका जो बोलते हैं ना सीक्वेंस होता है, it is like आप पहले फ्लिप फ्लॉप कीजिए, उसका ट्रूथ टेबल देखिए, ट्रूथ टेबल अच्छे से अगर आप करते हैं आपको characteristic table आएगा, characteristic table से आप Characteristic Equation निकाल सकते हैं। अब जो Characteristic Equation है that is again the root of excitation table है, जो हमारा इक्वेशन बनता है उसका, as well as state diagram. तो अब हम जो नेक्स्ट करने वाले हैं that is formation of excitation table and state diagram of JK flip flop. तो अगर आप कोई भी फ्लिप फ्लॉप पढ़ रहे हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा सीक्वेंस मेंटेन कीजिएगा, पहले फ्लिप फ्लॉप का डायग्राम देखिए, उसका ट्रूथ टेबल समझिए, then you can go for characteristic table, characteristic equation, फिर आएगा excitation table and finally state diagram. यहाँ पे अगर आप Excitation table देखते हैं तो जैसे मैंने कहा it is a formation from this. तो हमने characteristic table वैसे के वैसे ही मैंने उठा लिया है ताकि हमें इसकी मदद मिल सके। तो जो हमारा Excitation table होता है it is much more like saying कि भाई अगर मेरी एक सर्टेन एग्जाम में सिक्सटी मार्क्स आए हैं, let's say मुझे नेक्स्ट जब मैं सेम पेपर लिखूंगी, सेम मतलब पेपर का एग्जाम दूंगी, उसमें मुझे हंड्रेड मार्क्स चाहिए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियसली फोर्टी मार्क्स कवर करने हैं, तो ऑब्वियसली आपको मेहनत करनी पड़ेगी, मैं चीटिंग की बात नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पे हम लोग टेक्निकली क्या कर रहे हैं, हमारे एक वर्क प्रोसीजर में चेंज ला रहे हैं। तो let's say हम लोग फ्लिप फ्लॉप के लिए बोलूँ कि भाई मेरा एक सर्टेन टाइम पे एक आउटपुट था, और मुझे उस आउटपुट को चेंज करना है तो ऑब्वियसली बाइनरी वैल्यू है तो या तो जीरो का वैसे के वैसे रहेगा या तो जीरो का वन हो जाएगा। तो अगर आप आउटपुट में चेंज करना चाहते हैं तो उस पर्टिकुलर कंडीशन के लिए आपका इनपुट क्या होना चाहिए, that is known as the excitation table. यानी Excitation table आपको इनपुट्स बताता है कि अगर मैं बोलूँ कि मेरे, जैसे मैंने कहा कि मुझे 60 मार्क्स आए, मुझे 100 मार्क्स लाने हैं, तो मुझे 40 मार्क को जो कवर करना है तो मुझे कोई बोलेगा भाई दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ लेना, हो जाएगा तेरा काम। तो ये वही है, हम लोग बोलेंगे कि जेके में क्या वैल्यू डालेंगे कि मेरा आउटपुट चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा हमारा आउटपुट क्यू एन है, तो ऑब्वियसली आउटपुट या तो जीरो होगा या तो वन होगा। तो अगर आप देखेंगे मैंने कॉम्बिनेशन लेने हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे वेरी फर्स्ट कंडीशन है कि मैं चलो बोल रही हूँ कि चलिए सबसे पहले क्यू एन जो जीरो है, मैं ऐसा अज्यूम कर रही हूँ कि जीरो है, और मैं बोल रही हूँ कि नहीं मुझे जीरो का जीरो ही रखना है, सिक्सटी मार्क्स में सिक्सटी मार्क्स में खुश हूँ, मुझे नाइन्टी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे भी वैसे ही करेंगे। तो आउटपुट जीरो है और मैं बोल रही हूँ नहीं अभी भी मुझे जीरो ही चलेगा, नो इश्यूज विद that. तो यहाँ पे आपको इस Characteristic table में चेक कर लेना है कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जहाँ पे क्यू एन और क्यू एन प्लस वन दोनों ही जीरो है। तो अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे तो सबसे पहली कंडीशन ये वाली है जहाँ पे जे जीरो और के वन है। उसके अलावा जो नेक्स्ट कंडीशन है वो ऊपर वाली है, ये वाली। तो देखिए जे और के जीरो जीरो है, वहां पे भी हमारा आउटपुट जीरो का जीरो ही रहेगा। तो ये कंडीशन अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो जे की वैल्यू दोनों में तो जीरो है, तो यानी जे जीरो ही चाहिए, बट के जीरो होगा तो भी चलेगा, वन होगा तो भी चलेगा। तो हमारे के की वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस चीज को चलिए हम नोट कर लेते हैं कि चलिए मैं बोल रही हूँ कि मेरा क्यू एन जीरो था, अभी भी मुझे जीरो ही चाहिए, तो जे जीरो है और के में मैंने एक्स डाला है, एक्स इसलिए आप जीरो रखिए या वन रखिए, डजेंट मैटर, आपका आउटपुट फिर भी जीरो ही रहेगा। नेक्स्ट कंडीशन, मैं बोल रही हूँ कि नहीं अब मुझे जीरो था, अब नहीं मुझे वन चाहिए आउटपुट। तो अगेन आपको चेक कर लेना है ऐसे कितने आउटपुट्स हैं। तो फर्स्ट आउटपुट तो ये देख लीजिए जहां पे K J is equal to one और K is equal to zero है। नेक्स्ट है उसके जस्ट नीचे वाली कंडीशन कि जे जीरो है, सॉरी क्यू एन अभी भी जीरो है और वन किया है मैंने, तो जे वन है और के भी वन है। तो ये कंडीशन अगर आप देखेंगे तो जे की वैल्यू फिक्स है वन वन, के की वैल्यू अभी भी आप कुछ भी रखिए डजेंट मैटर, तो इसे भी हम नोट कर लेते हैं। तो देखिए अभी भी क्यू एन जीरो है और मैंने बोला कि चलिए वन करना है, तो देखिए जे की वैल्यू वन फिक्स रखेंगे और के की वैल्यू एक्स, यानी के कुछ भी हो डजेंट मैटर। नेक्स्ट कंडीशन मैं बोल रही हूँ चलिए वन था, नहीं अब मुझे वन था क्यू एन और जीरो करना है, तो यहाँ पे कौन सी कौन सी कंडीशन आएगी देख लीजिए। ये वाली वन था, मैंने जीरो करने के लिए j is equal to zero और k is equal to one लिया। सिमिलरली वन का जीरो करने के लिए j is equal to one और k is equal to one लिया। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे k same है बट j change हो सकता है, यानी j में कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ता, k की वैल्यू वन फिक्स होनी चाहिए। तो हम ये कंडीशन भी नोट कर लेते हैं। तो मेरा आउटपुट वन था, मुझे उसे जीरो करना है, तो j कुछ भी हो मतलब नहीं है, यानी उसमें कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, बस k की वैल्यू वन फिक्स होनी चाहिए।
नेक्स्ट कंडीशन कि चलिए वन था और मुझे वन ही रखना है, तो यहाँ पे देख लीजिए दो बार है, वन है और मुझे वन ही रखना है, ये डार्क ब्लू वाली लाइंस। यहाँ पे हमारा जो जे है वो जीरो वन हो रहा है वाइल के जीरो जीरो पे फिक्स है, तो हम लोग इसे भी नोटिस कर लेंगे। तो देखिए क्यू एन वन है और मैंने बोला चलिए क्यू एन प्लस भी वन ही चाहिए था, तो जे एक्स हो गया और के जीरो। तो दिस टेबल जो हमने निकाला है this is your excitation table, यानी आप ऐसे बोल रहे हैं कि भाई मेरा एक आउटपुट जीरो है, मुझे जीरो चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, तो कोई भी बोलेगा आपको ओके तू जे की वैल्यू जीरो फिक्स कर दे, एक्स में कुछ भी हो के में कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसी तरह से आप ये Excitation table निकाल सकते हैं। और इसे अगर आप रटना चाहे तो एकदम सिंपल तरीका है, देख लीजिए ये तो आपको चार इनपुट है Q N Q N plus one के कॉम्बिनेशन, तो ये तो याद होने चाहिए, zero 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 one one zero one one नहीं याद है तो दो जीरो दो वन जीरो वन जीरो वन ऐसे भी याद कर लीजिए। It is very simple. Output याद करने के लिए अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे जो जेके की ट्रेन है यानी जो हमारे नंबरिंग है वो देखिए जीरो वन एक्स एक्स, इसे उल्टा करेंगे तो क्या आएगा एक्स एक्स वन जीरो। तो जे का जो है उसे उल्टा कर लीजिए, यानी अगर आप जे अच्छे से याद करके जाएंगे के आपको उल्टा लिख देना है। इससे क्या होता है, ऐसा नहीं कि आपको मैं बोल रही हूँ कि समझिए मत, ये टॉपिक आपको अच्छे से समझना है डेफिनेटली, बट अगर आप एग्जाम में ट्राई करते कि मगअप कर लें तो ये एक ट्रिक होती है। अब हम लोग बनाते हैं इसका डायग्राम, तो State Diagram बनाना है। तो State Diagram कि मैं बोल रही हूँ जैसे मेरा आउटपुट के स्टेट्स है तो कितने स्टेट होंगे, ऑब्वियसली हमारे बाइनरी आउटपुट होते हैं तो दो स्टेट होंगे, एक स्टेट है जीरो, दूसरा स्टेट है वन। अब ये जो दो स्टेट्स हैं, अगर मैं बोलती कि ये वाली कंडीशंस मुझे थोड़े बोलते हैं ना क्रिएटिव तरीके से बतानी, तो वही करने वाले हैं। मैं बोल रही हूँ जीरो है, जीरो ही रखना है, तो क्या कंडीशन आई जे और के की, J is equal to zero, K is equal to X. तो यहाँ पे मैंने नोट कर लिया, तो ये हमें बताता है कि अगर आपको जीरो है और एरो की मदद से जीरो ही चाहिए, देखिए ये अंदर की साइड आ रहा है एरो, it means अगर आपका जीरो है आउटपुट और जीरो ही रखना है तो आप जे को जीरो रख लिए, के को एक्स रखिए, तो आपका आउटपुट जीरो का जीरो ही रहेगा। नेक्स्ट जीरो था वन चाहिए, तो देखिए जीरो था मैं वन पे जंप कर रही हूँ, तो जे की की वैल्यू ये रही वन एक्स, तो J is equal to one, K is equal to X. Next one था जीरो चाहिए मुझे आउटपुट, तो J is equal to X, K is equal to one, तो ये नोट कर लिया मैंने। And last J is equal to one, sorry Q N और क्यू एन प्लस वन, यानी अगर आपका आउटपुट क्यू पहले वन था और फिर मुझे नेक्स्ट स्टेट भी वन ही चाहिए, तो J is equal to X, K is equal to zero. तो ये हमने बना लिया इसका State Diagram. तो विद this आपका जो JK Flipflop का बेसिक वर्किंग होता है, यानी उसके जो बेसिक चीजें हैं जो कहीं पे भी आप अगर पढ़ते हैं सीक्वेंशियल सर्किट की दूसरी मॉडिफिकेशंस वहां पे काम लगते हैं, हमने सारे पूरे कर लिए हैं।
आई होप आपको ये कंटेंट एकदम अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट लगता है you can definitely let me know in comment section. साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, समझ आ रहा है, तो you can definitely subscribe my channel and give me a like button. तो आपको नीचे लाइक की एक बटन दिख रही होगी, आइकन छोटी सी, क्लिक कर दीजिए फटाफट से and don't forget to subscribe my channel. इसी के साथ अगर आप बुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स या और भी कोई इंजीनियरिंग सब्जेक्ट रिलेटेड, तो आप हमारे ब्लॉग को विजिट कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको फ्री में ई बुक्स मिल जाएगी। You may find it helpful. Thank you for watching this video. I will see you in the next lecture. Till then, bye bye.